दोस्तों आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे, बौद्ध धर्म। देखिए, बौद्ध धर्म से संबंधित दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में बार-बार रिपीट होते हैं। मैं आपको 25 क्वेश्चन कवर कराऊंगा, इनसे बाहर आपको कभी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। पूरी वीडियो ध्यान से देखना। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? दोस्तों देखिए, गौतम बुद्ध का गुरु कौन था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है हर एक क्वेश्चन का। बिल्कुल सही है, अलार कलाम, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 का सही उत्तर। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आता है, तृतीय बौद्ध संगीत कहाँ आयोजित हुई? दोस्तों तृतीय बौद्ध संगीत कहाँ आयोजित हुई, इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाटलिपुत्र में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 2 का सही उत्तर। तीसरा क्वेश्चन आता है, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बचेगा, कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताना है भाई सभी को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बुद्ध, धम्म और संघ को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 आता है, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर 4 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा वैशाली में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर 5 है, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? अभी नेक्स्ट भी जो वीडियो लेके आऊंगा मैं दोस्तों, वो जैन धर्म पे भी जल्दी लेके आऊंगा। ये दोनों धर्म से संबंधित क्वेश्चन परीक्षाओं में बार-बार रिपीट होते हैं, तो आपको इनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा, दोनों वीडियो को देख लेना। ठीक है, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिंबिसार बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, ये मात्र आप, अ, 150 रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और दोस्तों इस PDF में आपको क्या-क्या मिलेगा, इस PDF में आपको history, Geography, Polity, Economics complete मिलेगी, साथ ही साथ Science पूरी कंप्लीट, Physics, Chemistry, Biology, साथ ही साथ Current Affairs और 500 क्वेश्चन दोस्तों Computer के, 1000 क्वेश्चन स्टैटिक जीके के भी आपको इसी PDF के साथ में मिलने वाले हैं। इस PDF को आप कैसे परचेज कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं। चैनल पर आप लोग नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन क्या करें, त्रिपिटक किसका धर्म ग्रंथ है दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और अभी, आ, दोस्तों SSC GD का जो एग्जाम चल रहा है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही उत्तर। त्रिपिटक किसका धर्म ग्रंथ है दोस्तों? बौद्धों का, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। ऑलराइट, चले अगला क्वेश्चन आता है, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो राइट आंसर is धर्म चक्र परिवर्तन, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। बुद्ध शब्द का क्या अर्थ है? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है। बुद्ध शब्द का अर्थ हो जाएगा दोस्तों एक ज्ञान संपन्न व्यक्ति, यानी कि right answer is option B. अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? देखिए गौतम बुद्ध का जन्म दोस्तों कहाँ हुआ था? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लुम्बिनी में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? तो देखिए बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दोस्तों कहाँ दिए, जल्दी बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा श्रावस्ती, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ग्यारहवां क्वेश्चन है, अशोकाराम विहार कहाँ स्थित है? दोस्तों अशोकाराम विहार कहाँ स्थित है, सॉरी था। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। I hope कि आप सभी ने पाटलिपुत्र आंसर लगाया होगा, बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीत या सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कुंडलवन, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, बुद्ध के ग्रह त्याग का प्रतीक है। दोस्तों बुद्ध के ग्रह त्याग का प्रतीक है क्या? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बुद्ध के ग्रह त्याग का प्रतीक है दोस्तों घोड़ा, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? सुबद, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, जातक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? दोस्तों जातक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। बिल्कुल सही, ये भी दोस्तों किसका है? बौद्धों का, यानी कि right answer is option B. ठीक है, चले अगला क्वेश्चन आता है, गौतम बुद्ध को कौन सी जगह ज्ञान प्राप्त हुआ था? दोस्तों गौतम बुद्ध को कौन सी जगह ज्ञान प्राप्त हुआ था?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बोध गया में, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों, सोलहवें क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, बुद्ध का जन्म किस क्षत्रिय कुल में हुआ था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है, शाक्य कुल में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। और देखिए जो भी स्टूडेंट पूरा कंप्लीट कोर्स कवर करना चाहते हैं फ्री में वीडियो के थ्रू, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टॉपिक वाइज पूरा जीके, Science, Current Affairs हर टॉपिक पर आपको वीडियो मिल जाएगी। आप चाहे यूट्यूब पे डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आपको हर बार कुछ नया देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। मैंने हर चीज़ 2023 की एक नई प्लेलिस्ट बना दी है Current Affairs की, तो उसमें नई नई वीडियोस आती जाएगी अभी, ठीक है। और बाकी जो स्टेटिक जीके है ना, वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से, बढ़िया तरीके से दोस्तों मैंने पूरा अच्छे से कवर करा रखा है। आप वो सारी वीडियो देख सकते हैं। 200-300 वीडियो हो गई आपकी जीके की, वैसे Science की और वैसे आपकी Current Affairs की। कुछ भी देख अलग से कवर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप लोगों ने ध्यान से पढ़ लिया, 2-3 महीने लगा लिए, तो कोई कोर्स वोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अट्ठारहवां क्वेश्चन दोस्तों, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो राइट आंसर इज, जल्दी से बता देना, सिद्धार्थ, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन आता है, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो देखिए गौतम बुद्ध की मृत्यु दोस्तों कहाँ हुई थी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, कुशीनगर में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 20 है, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएगा। बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? तो राइट आंसर इज पाली, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित में से किसे एशिया की रोशनी, द लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है? दोस्तों देखिए द लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो गौतम बुद्ध को कहा जाता है दोस्तों, राइट आंसर बी हो जाएगा 21वें क्वेश्चन का सही उत्तर। 22वां क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? Right answer is Mahaprajapati Gautami, यानी कि right answer is option D हो जाएगा 22वें क्वेश्चन का सही उत्तर। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, वह आद्यतम बौद्ध साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के विषय में है, क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका बिल्कुल सही, जातक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं चैत्य व विहार में क्या अंतर है, इसे चुने। दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल, देखिए चैत्य जो है ये पूजा स्थल है और जबकि विहार निवास स्थान है। तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा और ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें दोनों क्वेश्चन ये अलग-अलग भी पूछ लिए जाते हैं आपसे, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीत या सभा आयोजित की गई थी? दोस्तों राइट आंसर रहेगा 25वें क्वेश्चन का सही उत्तर राजगृह, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा 25वें क्वेश्चन का सही उत्तर। अब एक टेस्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। क्वेश्चन है गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा और अगर आप लोगों ने वीडियो पूरा देखा होगा ध्यान से तो इसी वीडियो में मैंने इस क्वेश्चन को कवर कराया है। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में ग्रुप में भी शेयर कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो छोटे भाई बहन जो भी तैयारी करते हैं किसी एग्जाम की, उन तक भी ये वीडियो पहुंचाना चाहे तो पहुंचा सकते हैं। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो मास्टर PDF है, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों, जिसमें सारे सब्जेक्ट को कवर किया गया है, उसको आप डायरेक्टली नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से परचेज कर सकते हैं, वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं या फिर हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी लिंक ले सकते हैं। चलिए thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।